Hey guys, welcome to Grade Upgrade. So बहुत दिनों बाद वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं वापस से, बीच में इतना जो टाइम लैप्स हो गया तो उसके लिए सॉरी। अभी से स्टार्ट करेंगे कि वीडियो कंटिन्यू रहेगा, आप लोग भी वीडियोस को शेयर कीजिए। तो फिलहाल जो अपना Probability का सीरीज चल रहा था वो सीरीज में कुछ वीडियोस बचे थे। जैसे आपने अगर देखा रहेगा तो Conditional Probability लास्ट वीडियो था। तो Conditional Probability के बाद जो Bayes theorem करके topic है उसके वीडियो बचे हैं। तो Bayes theorem के दो वीडियो प्लान किया है, बट अगर आप कमेंट करोगे तो और भी वीडियोस हम लोग ऐड कर सकते हैं। तो ये वीडियो में हम लोग समझेंगे कि Bayes theorem होता क्या है, Bayes theorem use कब करना है, that's it. But next video में हम लोग Bayes theorem के रिलेटेड दो से तीन सम सॉल्व करने वाले हैं और उसके बाद जो वीडियो आएगा वो ऑड्स रेशियो का रहेगा। इसी के साथ Probability जो सीरीज है वो खत्म हो जाएगा। बट और वीडियोस अगर आप लोग कमेंट करोगे तो हम लोग ऐड कर देंगे उसमें, ठीक है बच्चों। तो स्टार्ट करते हैं Bayes theorem. But Bayes theorem के लिए आपको सबसे पहले Conditional Probability तक जितनी भी चीजें हैं Probability की वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो Conditional Probability हमने क्या समझा था कि Probability अगर हम लोग को, मैंने यहाँ पे ए नोटेशन यूज किया है तो मैं यहाँ पे ए नोटेशन यूज नहीं कर रहा हूं। सी गिवन डी अगर हम लोग को फाइंड आउट करना है, सी गिवन डी, तो Conditional Probability क्या बोलेगा, probability of C intersection D divided by probability of D. इतना आपको पता होना चाहिए। ये अगर आपको नहीं पता है तो आप लोग Bayes theorem नहीं कर सकते, ठीक है। तो अभी जो Bayes theorem है बच्चों, ये तो हमको पता है इसलिए मैं इरेज कर रहा हूं। Bayes theorem एक मैथमेटिशियन है थॉमस बेस, उनके नाम पे रखा गया है। एटीन सेंचुरी के जो मैथमेटिशियन थे उनके नाम पे रखा गया है। इसका बहुत सारा एप्लीकेशन है, आप लोग मशीन लर्निंग वगैरह सुनते रहोगे अभी, तो मशीन लर्निंग में इसका एप्लीकेशन आप लोग को देखने को मिल जाएगा। फिलहाल हम लोग देखते हैं कि सर अगर हमको एग्जाम, अभी हमको मशीन लर्निंग में तो अप्लाई नहीं करना है, अगर एग्जाम में कोई क्वेश्चन आया तो हमको कैसे समझेगा कि Bayes theorem का क्वेश्चन है ये, हमको यहाँ पे Bayes theorem अप्लाई करना है, ना कि Conditional Probability अप्लाई करना है, ठीक है। तो सिंपल सिनेरियो इमेजिन करते हैं बच्चों, अगर अपने पास दो बॉक्सेस है, बॉक्स वन बॉक्स टू, ठीक है, बॉक्स वन बॉक्स टू, ये दोनों बॉक्स को अभी दिखने में आइडेंटिकल नहीं दिख रहे, बट मान लेते कि अगर दोनों बॉक्सेस आइडेंटिकल होंगे तो फटाफट बताओ दोनों में से किसी भी बॉक्स को सेलेक्ट करने का Probability क्या होगा, वन बाय टू। मतलब बॉक्स वन को सेलेक्ट करो Probability one by two, box two को सेलेक्ट करो Probability वन बाय टू। अगर आप लोग को मेरा आवाज फास्ट लग रहा है तो आप लोग थोड़ा यूट्यूब में वो स्लो करने का ऑप्शन आता है, उस पर आप लोग स्लो कर सकते हो, नहीं तो मैं ट्राई कर रहा हूँ फ्रीक्वेंसी मैच करने का। सो बॉक्स वन का probability one by two, box two का probability one by two if the boxes are identical. Now let's say box one में एट ग्रीन मार्बल्स हैं एंड सेवन रेड मार्बल्स हैं। बॉक्स टू में एट, कोई और नंबर लेते हैं, इलेवन ग्रीन मार्बल्स हैं एंड नाइन रेड मार्बल्स हैं।
अब मैं आपको अगर बोलूं कि बॉक्स वन से ग्रीन मार्बल सेलेक्ट करने की Probability क्या है, क्या बोला मैंने? बॉक्स वन से ग्रीन मार्बल सेलेक्ट करना मींस सर आप बॉक्स वन ऑलरेडी आपने सेलेक्ट कर लिया है और उसमें से आप ग्रीन मार्बल सेलेक्ट कर ले, तो ये क्या है? Conditional Probability है। तो कितना आएगा बताओ बच्चों? टोटल मार्बल है fifteen, eight by fifteen. Box one से रेड मार्बल सेलेक्ट करने की Probability क्या है बच्चों? Seven by fifteen, very simple. साथ में बोलते रहो आपको और भी समझेगा, ठीक है। सिमिलरली बॉक्स टू से अगर मुझे ग्रीन मार्बल सेलेक्ट करना है तो उसकी Probability क्या है? Eleven by twenty. Box two से अगर रेड मार्बल सेलेक्ट करना है तो उसकी Probability क्या है? Nine by twenty. अब ध्यान से सुनो, तुम लोग बोलोगे सर ये तो हम लोग को पता है, ये Conditional Probability है ना, बट अगर यही क्वेश्चन में थोड़ा सा मैं मॉडिफिकेशन करूं, क्या अभी क्या कर रहे हैं सर, बॉक्स दिया है, बॉक्स में मार्बल है, मार्बल हमको ग्रीन चाहिए तो उसकी Probability क्या है? From box one, from box two green marble की Probability क्या है? ये है। बट अगर आप लोग को मैं बोलूं कि आपको किसी ने एक मार्बल दिया, क्या दिया? एक मार्बल, और वो मार्बल का कलर ग्रीन है, वो मार्बल का कलर क्या है? ग्रीन है, और फिर आपसे पूछे, क्या फिर आपसे पूछे कि क्या Probability है कि वो बॉक्स वन से, एक बार फिर से आपको किसी ने मार्बल दिया और वो मार्बल क्या है? ग्रीन है, वो मार्बल क्या है? ग्रीन है, मतलब ग्रीन वाला इवेंट ऑलरेडी हो चुका है। आपको पूछा है कि क्या Probability है कि वो बॉक्स वन से है, मतलब तो probability of box one given green, ये आपको पूछा है, मतलब सर आपको ये दिया था और आपको पूछा ये है। तो ऐसे केस में हम लोग Bayes theorem यूज करते हैं। तो तुम लोग बोलोगे सर ये तो रेसिप्रोकल कर दो आ जाएगा आंसर। नहीं, ये बच्चों ग्रीन गिवन फर्स्ट बॉक्स है, ये फर्स्ट बॉक्स गिवन ग्रीन है, इस तरीके से आप रीड करो, ये अपॉन नहीं है तो आप रिवर्स नहीं कर सकते, समझ में आ रहा है? ठीक है, तो इसको हम लोग रिवर्स नहीं करेंगे। तो ऐसे केस में हम लोग Bayes theorem के पास जाते हैं। तो बच्चों अभी यहाँ पे ध्यान दो, इस Probability को हम लोग पोस्टीरियर Probability बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पोस्टीरियर Probability, ठीक है। अब मुझे बताओ sir, probability of I given G, मतलब box one given green marble, अगर सिर्फ ऐसा सिनेरियो रहता तो हम लोग Bayes theorem कैसे अप्लाई करते? सर Bayes theorem अप्लाई करने का बहुत सिंपल सा रूल था, क्या? Probability of I intersection G divided by probability of G, that's it. Probability of I intersection G divided, uh, upon probability of G. Now बच्चों मुझे बताओ, साइमल्टेनियस अकरेंस, साइमल्टेनियस अकरेंस हमने Conditional Probability में देखा था, मतलब साइमल्टेनियस अकरेंस मतलब multiplication theorem का अगर हम लोग फॉर्मूला अप्लाई करें तो probability of I intersection G हम लोगों को कैसे मिलेगा? Probability of I intersection G कैसे मिलेगा? Probability of G into probability of G given I upon probability of G. तो ये आपका Bayes theorem है। तो ये सिनेरियो में आप लोग Bayes theorem यूज कर सकते हो। हम लोग एग्जांपल करेंगे तो और अच्छे से आपको समझेगा कि फॉर्मूला कैसे अप्लाई करना है। अगर आपको ये चीज नहीं समझा है बच्चों तो प्रीवियस वीडियो आप लोग एक बार देख लेना, उसमें मैंने एक्सप्लेन किया है कि multiplication theorem वाला कॉन्सेप्ट क्या है। तो ये आपका Bayes theorem का पूरा एक्सप्लेनेशन है कि Bayes theorem कब यूज करोगे। अब Bayes theorem का प्रॉपर डेफिनेशन क्या है? प्रॉपर डेफिनेशन ये है, एक और चीज बच्चों, ये जो, अच्छा ठीक है, मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। हाँ, तो Bayes theorem का प्रॉपर डेफिनेशन क्या है? If E one E two dot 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 E N are mutually exclusive and exhaustive events where I goes from 1 to n for any arbitrary event A. अब तुम लोग बोलोगे सर ये चीज ना इस इधर से एक्सप्लेन करो, मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं ना। E one E two dot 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 E N मतलब बॉक्स 1, बॉक्स 2, बॉक्स 3, बॉक्स 4, इसको बोलते हैं प्रायर Probability, मतलब आपको प्रायर Probability पता है, ठीक है। मतलब E one E two dot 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 E N अगर रहेंगे आपके म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव होने चाहिए। जैसे ये दोनों देखो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होते हैं और आपने इन दोनों को ऐड किया one by two plus one by two, आपको Probability कितना मिला 1, विच इज एग्जॉस्टिव। तो E one E two dot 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 E N are mutually exclusive और ये एग्जॉस्टिव भी था। और बच्चों ऐसे केस में अगर आपको मैंने क्या बोला, ये जो था E one E two dot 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 E N मतलब Probability ऑफ 1, Probability ऑफ 2, इसको बोलते हैं प्रायर Probability, अपने को पहले से पता रहेगा। ये है लाइकलीहुड Probability, और हम लोग प्रायर और लाइकलीहुड के मदद से क्या निकालते हैं, पोस्टीरियर Probability. तो अगर किसी ने पूछा कि Bayes theorem में क्या निकालते हैं, तो Bayes theorem में हम लोग पोस्टीरियर Probability निकालते हैं, किसकी मदद से, प्रायर एंड लाइकलीहुड की, ठीक है। तो ये आपका पोस्टीरियर है, ये आपका प्रायर है और ये आपका लाइकलीहुड है। तब यहाँ पे ध्यान देना बच्चों, पे अटेंशन। तो ये सब जो सिनेरियो है आप लोग उसको इस थ्योरम में अकोमोडेट कर सकते हो। जनरली ये थ्योरम का प्रूफ है, मैं आपको एक्सप्लेन कर सकता हूं, बट ये वीडियो में हमको समझना था कि Bayes theorem कब यूज करना है और कैसे यूज करना है। Bayes theorem के रिलेटेड जो प्रॉब्लम है हम लोग उसको नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले। तो एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। तो वीडियो में हमने क्या देखा कि सर Conditional Probability के बाद जब कभी भी हमको पोस्टीरियर Probability निकालना रहेगा तो हम लोग किसके पास जाएंगे, Bayes theorem के पास जाएंगे। तो Bayes theorem क्या है कि अगर अपने पास E one E two dot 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 E N mutually exclusive और एग्जॉस्टिव इवेंट्स है, और अगर हमें किसी ने ई आई गिवन नहीं पूछा है तो हम लोग by the knowledge of Conditional Probability क्या बोल सकते हैं, E intersection A I upon A, ठीक है। और इसको अगर हम लोग एक्सपांड करेंगे तो अपने को ये आंसर मिल जाएगा। समझ में आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे E intersection A I upon probability of E I intersection A upon probability of A, ठीक है, ई आई आएगा और यहाँ पे इंटरसेक्शन ए आएगा upon probability of A. Okay बच्चों, तो अभी ई आई इंटरसेक्शन ए अब कैसे मिलेगा? E I intersection A, probability of E I into probability of A given E I. ये किसने बोला? ये बोला multiplication theorem में, और आप लोग Probability ऑफ ए को एक्सपांड करके ये बोल सकते हो, ठीक है। तो अगर तुम लोग बोलोगे सर यहाँ पे आप सॉल्व करके बताओ, क्या सॉल्व करके बताओ कि probability of getting green marble from first box, तो वो कैसे मिलेगा? मैं इसको इरेज कर ला, अगर आप लोग को चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लो, मैं थ्योरम इरेज कर रहा हूं, ठीक है। तो अभी मैं आपको इसका आंसर एक्सप्लेन करता हूं, आंसर कैसे निकालोगे आप लोग, ठीक है, एक मिनट से ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो पे अटेंशन बच्चों। Probability of first marble from green box, ठीक है, तो आपको चाहिए क्या? आपको चाहिए ग्रीन फ्रॉम फर्स्ट, ठीक है, तो सिर्फ आप वो न्यूमरेटर में लिखने का मतलब सर पहले बॉक्स वन, बाद में ग्रीन, दोनों को मल्टीप्लाई करो अपॉन ग्रीन के जितने केसेस हैं आप सारे केसेस डिनोमिनेटर में लिख देने का। समझ में आ रहा है? ग्रीन के जितने केसेस हैं, तो सर आप बॉक्स वन में से ग्रीन मार्बल ले सकते हो या फिर बॉक्स टू में से ग्रीन मार्बल ले सकते हो। समझ में आ रहा है? तो बॉक्स वन में से ग्रीन मार्बल लिया, वो न्यूमरेटर में आएगा क्योंकि मुझे उसकी Probability पूछी है, ओके, न्यूमरेटर में आएगा क्योंकि हम लोग को उसकी Probability पूछी है, और डिनोमिनेटर में सारे पॉसिबल केसेस लिखने का कि ग्रीन मार्बल फर्स्ट बॉक्स में भी हो सकता है, ग्रीन मार्बल सेकंड बॉक्स में भी हो सकता है। अगर एक और बॉक्स होता बॉक्स नंबर थ्री, एक और बॉक्स होता बॉक्स नंबर थ्री, तो हम लोग यहाँ पे प्लस करके एक और लिखते, बॉक्स नंबर फोर होता तो प्लस करके एक और लिखते, बट न्यूमरेटर में हमेशा सिर्फ वही लिखने का जिसका Probability आपको पूछा है। That's it, this is for the video. अभी इसका जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा उसमें हम लोग Bayes theorem के रिलेटेड दो से तीन सम सॉल्व करेंगे, जो वीडियो बड़ा हो सकता है, ठीक है बच्चों। Thank you for watching this video, please share this video, thank you.